सीरियन जनक में जनक के घर से जाने से पहले भी हुआ एक बहुत बड़ा तमाशा अब जनक घर से जा रही है और अनिरुत को उसने बोला है कि वो अर्शी का ध्यान रखे और ये बात अनिरुद को पसंद नहीं आती है जब जनक बार बार उसका नाम अर्शी के साथ लेती है अनिरुद को ये भी एहसास है कि वो जनक के बिना नहीं रह पाएगा लेकिन वो ये भी जानता है कि जनक को भी इस घर में रोकने का कोई फायदा नहीं है क्योंकि वो इस घर से बाहर रहेगी तो काम्याब होगी, इंडिपेंटेंट बनेगी उसकी लाइफ बहुत बेटर होगी क्योंकि इस घर में उसे कोई पसंद भी नहीं करता है अगला दिन आता है जब झणक के जाने का वक्त आता है और अनिरुद यहाँ पर बोलता है जणक को कि वो रेडी हो जाए वो उसे छोड़ने के लिए जाएगा और घर वालों को ये बात बहुत आड लगती है कि जब छोटोन जनक को छोड़ने के लिए जा रहे हैं स्टेशन पर तो अनिरुद को खुद जाने की क्या ज़रूरत है अनिरुद बोलता है कि वो कोई भी काम शुरू करता है तो उसे अधूरा नहीं छोड़ता है वो जनक को इस धर में लेकर आया था और जनक को छोड़ने जाने की भी जिम्मेदारी उसी की है विपाशा बोलती है कि ये बात क्या अनिरुद ने अर्शी को बताई है अनिरुद बोलता है कि वो किसी का गुलाम नहीं है और अपनी लाइफ की छोटी भड़े डिसीजन्स वो किसी से पूछ कर नहीं लेगा वो ही जनक को छोड़ने जाएगा जबकि जनक भी यहाँ पर अनिरुद को बहुत बार मना करती है कि उसे जाने की जरूरत नहीं है चोटन बोलते हैं कि अगर अनिरुद जाएगा तो वो काल में चले जाएगे otherwise उन्हें खुद आटो से जाना पड़ेगा जिसमें काफी जादा टाइम वेस्ट हो जाएगा और चोटन को इस बात पर भी धरवालों से डाट पड़ती है खेर at the end सब मान जाते है और अनिरुद की जित पूरी होती है और वही निकलता है जनक को छोडने के लिए जिससे पहले जनक सभी का आशिरवात लेती है और दादू बाई बहुत सारा आशिरवात देते है जनक को कि वो लाइफ में अपने बहुत कुछ अच्छा करे और उसे अच्छा जीवन साथी मिले और अच्छा परिवार मिले और इसी के बाद अपूदी यहाँ पर काफी जादा रोने लग जाती है क्योंकि उन्हें फाइनली रेलाइज होता है कि जनक अक्छल में जा रही है और कभी नहीं आएगी इसके बाद अनिरोध अपूदी को समझाने की कोशिश करता है और इंडाइरेक्ली अपने दिल की बात अपूदी को समझाते समझाते जनक को भी पता देता है जिसके बाद बड़ी मुश्किल से अपूदी जनक का हाथ छोड़ती है और अनिरोध छोटोन और जनक निकल पड़ते हैं स्टेशन के लिए स्टेशन पर जाकर एक बहुती इमोशनल मुवमेंट भी देखने को मिलेगा अनिरोध और जनक के बीच में